क्या आपको पता है एक excel शीट में, वर्कशीट में कितनी रोज और कितने कॉलम्स होते हैं? अगर मैं ये क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में पूछूँ तो कैसे आंसर करोगे? पता तो किसी को भी नहीं होता है। अगर मैं आपको excel शीट दे भी दूँ कि चलो देख के बता दो, तो क्या हम इसको ऐसे राइट हैंड साइड पे जाते जाएँगे जाते जाएँगे? Can we count? No. क्या इजी तरीका है? तो इसके लिए भी माइक्रोसॉफ्ट ने excel में फंक्शंस बनाए हैं, राइट? कैसे लिखेंगे? इक्वल टू फंक्शन का नाम क्या है? रोज, आर ओ डब्ल्यू एस, और इसका पैरामीटर क्या है? अरे। कौन सा अरे? पूरी शीट। तो जब आप इस कॉर्नर पे क्लिक करते हैं तो शीट सेलेक्ट हो जाती है। ब्रैकेट को मैंने क्लोज किया तो इतनी रोज हैं इस excel में, one lakh forty eight thousand five seventy six. Similarly columns कितने हैं? तो इक्वल टू वही फंक्शन लिखेंगे कॉलम्स, और पूरी शीट मुझे सेलेक्ट करनी है, मैंने सेलेक्ट की, 16,384 कॉलम्स हैं। तो कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जिनको आप फंक्शंस के थ्रू जान सकते हैं।